इंग्लेंड की महिला क्रिकेटर्स नेट सीवर ने अपनी टीम मेट कैथरीन ब्रंट के साथ 29 माई यानी रविवार को शादी रचाली है क्रिकेटर से ब्रोडकास्टर बनी ईसा गुहा ने अपने इंस्टाग्राम पर दोनों की तस्वीरे शेयर कर इस बात की जानकारी दी करीब 5 साल तक रिलेशन्शिप में रहने के बाद अब दोनों शादी के बंधन में बंद चुके हैं कैथरीन ब्रंट और नेट सीवर ने अक्टूबर 2019 में सगाई की थी और अब दोनों ने इस रिष्टे को आगे बढ़ाने का फैसला कर लिया है वैसे दोनों की शादी आधिकारिक तौर पर सितंबर 2020 के लिए निर्धारित की गई थी लेकिन कोरोना वारिस महामारी की कारण इसे स्थगित करना पड़ा दोनों महिला खिलाडियों ने होम आफ क्रिकेट कहे जाने वाले लॉड्स में इंग्लैंड की एतिहासिक महिला विश्व कप 2017 जीत में एहम भूमिका ने भाई थी आपको बता दे कि नेट सीवर और कैथरीन ब्रंट से पहले भी कुछ महिला क्रिकेटर्स आपस में शादी कर चुकी हैं साल 2017 में न्यूजिलैंड की विमन्स क्रिकेटर्स एमी सेदरवेट और लिया ताहूहू ने शादी कर ली थी फिर जुलाई 2018 में अफरीका की डेन वॉन निकर्क और फास्ट बॉलिंग आल राउंडर मारिजाने कैप ने शादी की थी 2019 में न्यूजिलैंड की हिले जैंसन और औस्ट्रेलियाई निकूला हैंकॉक समलेंगेक विवाह बंधन में बंद गई थी कैथरीन ब्रंट और नेट सीवर ने इस साल की शुरुवात में न्यूजिलैंड में आयोजित ICC महिला विश्व कप 2022 में इंग्लैंड का रिप्रेजेंटेशन किया था उस वर्ल्ल कप में इंग्लिश टीम ने पहले तीन गेम गवा दिये थे लेकिन बाद में लगातार जीत दर्ज कर उसने फाइनल में जगह बनाई थी हाला कि फाइनल में इंग्लैंड को मेग लैनिंग की अगवाई वाली औस्ट्रेलियाई टीम से हार का सामना करना पड़ा था इंग्लैंड टीम का ध्यान अब अगले साल होने वाले ICC महिला T20 विश्यकप पर होगा जो साउथ अफ्रीका में खेला जाना है ऐसे में शादी के बारे में आपकी क्या राया है आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इससे लाइक और शेयर करना ना भूलें और IBC24 के यूट्यूब चैनल खबर विबाग को जरूर सब्सक्राइब करें नमस्कार